Welcome to my channel study with interest and love. तो इस पर इस वीडियो में हम समाजशास्त्र के बारे में बात करने वाले हैं। समाजशास्त्र का यह पहला चैप्टर होगा और जो कि चैप्टर वाइज इस पे हम लोग चर्चा करेंगे और आगे पढ़ते चलेंगे और यह पूरे सीरीज का नाम रहेगा मुख्य समाजशास्त्री विचारक। तो इसमें मुख्य समाजशास्त्री विचारक नामक इस इस वीडियो में इसमें इसका उद्देश्य यह है कि इसमें कारण विभिन्न विश्वविद्यालयों एवं महाविद्यालयों में अध्यापन के दौरान छात्रों को होने वाली कठिनाइयों को दूर करना है और समाजशास्त्र की मूल विषय वस्तु को समझने और पाश्चात्य और वह भारतीय समाजशास्त्रियों का भी योगदान व्याख्या का नकारा नहीं जा सकता है। पाश्चात्य मतलब पश्चिम वेस्टर्न और इसमें इसमें विचारक में आएंगे आगम का अर्थ Herbert Spencer, Karl Marx, Max Weber, Durkheim, Pareto ऐसे विदेशी समाजशास्त्री थे जिन्होंने मानव समाज के समझने हेतु विभिन्न सिद्धांत प्रस्तुत किए। उनकी मूल संरचनाओं में इन सिद्धांतों को समझने के लिए बौद्धिक कुशलता व भाषा की समझ अत्यंत आवश्यक है। तो अतः हमने इन पाश्चात्य विद्वानों के विचारों व सिद्धांतों को यह वीडियो के माध्यम से सरल भाषा में प्रस्तुत करने का प्रयास किया है ताकि सामान्य छात्र भी इस सिद्धांतों को आसानी से समझ सके। तो आप लोग बताइएगा कि हमारा यह प्रयास आपको कैसा लग रहा है। तो आज हम चैप्टर वन देखेंगे। जैसे कि चैप्टर वन का पहला चैप्टर का नाम है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। इसमें भी लगभग चार पांच पॉइंट है। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य, सामंतवादी संरचना और अर्थव्यवस्था, फ्रांसीसी एवं औद्योगिक क्रांति, फिर औद्योगिक क्रांति और प्रबोधन युग। तो चलिए विस्तार से इन सभी के बारे में जानते हैं सरल और आसान भाषा में। समाजशास्त्री विचारक में ये चैप्टर वन है। चैप्टर वन का नाम है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत कोई भी चिंतक या विचारक अपने युग की उपज होता है। यदि प्रत्येक युग जो इतिहास के परिवेश में बंधा होता है अपनी कुछ समस्याएं रखता है, उस युग और समाज के लोग इन समस्याओं के साथ जूझते हैं। कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जिनका निदान अपने युग में ही हो जाता है, लेकिन कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जो अपने युग में आंशिक रूप से हल होने के बाद समस्याओं की एक नई फसल ही पैदा कर देती है। हर युग का इतिहास अपनी समस्याओं के साथ इस तरह करवटें लेता रहता है जो इन समस्याओं, चुनौतियों और त्रासदी का विश्लेषण कर सके वही चिंतक है। यानी कि इसमें कहा जा रहा है कि कुछ ऐसी भी समस्याएं होती हैं जो कि सदियों से चलती आ रही हैं और कुछ ऐसी भी समस्याएं होती हैं जो युगों युगों तक चलती हैं लेकिन इसमें आकर सॉल्व हो जाती हैं। तो इसी में ये चिंतक कहा जा रहा है कि इसमें वही बातें हैं। तो चलिए आगे देखते हैं कि इसमें sociology वाले क्या कहते हैं और क्या इसमें विचार रखते हैं अपना।
कई समस्याएँ ऐसी भी होती हैं जो कभी-कभी युग की सीमा को पार कर गए कई युगों तक चलती रहती हैं। एक समस्या हल होती है और दूसरी पैदा हो जाती है। होता यह है कि समस्या के हल की कोख में ही नई समस्याएँ होती हैं। इस तरह युग दर युग समस्याओं का सिलसिला चलता रहता है और विचारकों की विथिका सजती रहती है। कहने का मतलब यह है कि कोई भी समस्या खत्म होने से पहले उसकी दूसरी समस्या आती रहती है और एक समय जरूरी नहीं कि एक समस्या खत्म हो गई है तो दूसरी समस्या ना आए। तो विचारक का इसी पर कहना है कि अगर एक समस्या है तो, तो उसके बाद भी दूसरी समस्या आने की संभावना हमेशा रहती ही है। या तो ये कह सकते हैं कि समस्याओं के साथ ही समस्या उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि इन विचारकों में कुछ विचारक ऐसे होते हैं जिनकी प्रासंगिकता अपने युग की सीमित अवधि के लिए होती है, लेकिन कुछ विचारकों की प्रासंगिकता कई युगों तक बनी रहती है। ऐसे विचारक सनातन विचारक बन जाते हैं। समाजशास्त्र में और इस तरह समाज विज्ञानों में कुछ ऐसे विचारक हैं जिनकी प्रासंगिकता आज भी बनी हुई है। सौ सवा सौ वर्ष पहले जो प्रासंगिकता कार्ल मार्क्स या दुर्खिम की थी, थोड़े बहुत हेरफेर के साथ इनकी प्रासंगिकता आज भी बनी हुई है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि पहले के जितने भी विचारक हैं, अपने जो भी विचार रख कर चले गए हैं, उस पर एक गहन अध्ययन किया जा रहा है। तो जरूरी नहीं है कि उसमें जो भी विचारक बात कहे हैं वो सही हो, लेकिन आज तक वो चलता आ रहा है और अपनी समस्याएँ अलग अलग विचार विचारक अपनी समस्याएँ उत्पन्न करते जा रहे हैं और उनकी बातों को हटाते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी हटा नहीं पा रहे हैं उस पर बात बढ़ती जा रही है। चलिए आगे देखते हैं क्या है कि प्रासंगिकता बने रहने का बहुत बड़ा कारण यह है कि जो समस्याएँ मार्क्स के युग में थीं वे आज भी उपस्थित हैं और इन समस्याओं के कारण ही विचारकों की प्रासंगिकता बनी रहती है। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य यानी हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट, समाज विज्ञान के जाने माने विचारकों के व्यक्तित्व और कृतित्व को यदि ऐतिहासिक घटनाओं में देखें तो यह घटनाक्रम सत्रह सौ अट्ठानवे अर्थात ऑगस्ट काम्ट से लेकर ईस्वी 1923 अर्थात विल्फ्रेडो पेरेटो तक चलता है। इतिहास में यह युग अठारहवीं शताब्दी का अंत और बीसवीं शताब्दी का पहला चरण है। तो इसमें हम लोग जैसे पता है कि ऑगस्ट का तो ये 1923 से ही है, उन्नीस सत्रह सौ अट्ठानवे से ही है और इनका ये घटना घटना तक घटना आता जा रहा है। इनके बाद ही तो कार्ल मार्क्स वगैरह लोग, लोग आए हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इतनी लंबी अवधि में यूरोप में जहां के ये विचारक थे, बड़े क्रांतिकारी बदलाव आए। 1820 ईस्वी की क्रांति की क्रांति 1848 की क्रांति के अतिरिक्त बहुत बड़ी क्रांति औद्योगिक क्रांति थी, जो भाप के इंजन से लेकर कोयले और बिजली के इंजन तक पहुंच गई। यह उसी युग में था जब औद्योगिक क्रांति हुई और इसके परिणाम स्वरूप शहरीकरण तथा अन्य कई बदलाव आए। वास्तव में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत 18वीं शताब्दी के मध्य में हुई। अब तक विज्ञान ने जो कुछ तकनीकी कुशलता, उत्पादन कुशलता और आविष्कार करने की क्षमता पाई थी, उसका उपयोग उत्पादन बढ़ाने में किया जाने लगा।
यह औद्योगिक क्रांति किसी राज्य के उठा पटक की नहीं थी, न ही इसमें समाजियों की मानचित्र बदले और न ही मुकुट लुढ़के। वास्तव में भाप के आविष्कार के बाद धीरे धीरे कई छोटे बड़े आविष्कार हुए। कोयला आया और फिर बाद में बिजली आई। आदमी ने स्वतः चलने वाली कई मशीनों का आविष्कार किया। इस संपूर्ण तकनीकी का प्रयोग अधिक से अधिक उत्पादन के लिए किया गया। जब अधिक उत्पादन होने लगा तो अपने आप अधिक कच्चे माल की ज़रूरत पड़ी। जब इंग्लैंड की बकिंघम सती मिल में हज़ारों मीटर कपड़ा एक पारी में बनने लगा तो निश्चित रूप से अधिक कपास की आवश्यकता पड़ी और जब अधिक कपड़ा पैदा हो गया तो इसकी, उसकी बिक्री के लिए नए बाजारों की मांग कई वर्षों तक चलती रही। एक चक्र चला गया। एक चक्र चला गया मतलब एक युग की तरह बात हो रहा है। एक चक्र चला गया, एक पहिया घूम गया और अब कच्चे माल की मांग बढ़ गई है। तो जैसा कि हम लोग यहाँ पढ़ भी रहे हैं तो औद्योगिक क्रांति जब हो रहा है तो यूरोप में औद्योगिक क्रांति के नाम पर ही यहाँ पे मशीनों का तकनीक उभरा। अब मशीन जब मशीन आ गया तो मशीन में काम करने वाले लोग आए तो अब सारा सामान जो भी कच्चा माल उत्पादन करना था तो अलग अलग देशों में कच्चे माल को लेकर और यहाँ पर उत्पादन कर दे रहे थे। अब जब माल बनकर तैयार हो गया, जब कपड़े से कपड़ा कपड़ा बन गया, उसके जींस बन गए, शर्ट बन गए और भी जो भी पहनने वाले वस्त्र हैं बन गए तो अब उनको बेचने के लिए मार्केट चाहिए। तो अब यहाँ पे अंग्रेज़ जो भी है मार्केट खोजने लगे कहाँ पर इसकी कीमत है और कच्चे माल तो ला दिए हैं और उसको बेचने का बाज़ार खोजने लगे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नए बाज़ार खोज लिए गए गाँव के मजदूर दिहाड़ी के लिए अपने पीछे परिवार छोड़कर शहर की ओर स्थानांतरित हो गए। मतलब कि अब जहाँ बाज़ार होगा वहाँ मजदूर जाएँगे ही, वहाँ काम करने के लिए उन, उनको रोजी रोटी के लिए काम करना ज़रूरी है। तो मजदूर जब सब शहर की ओर जाने लगे, बाज़ार की खोज करने के लिए शहर की ओर जाने लगे, तो गाँव के करघे धीरे धीरे और कहीं जल्दी जल्दी बेमतलब होने लगे। मतलब कि अब जो मजदूर हैं अपना काम धंधा छोड़कर जो अपने उनके हस्तकला थी, उनका जो हुनर था, वो सब छोड़ छाड़ कर सब जाए मजदूर मिलों में काम करने लगे। और छोटे छोटे कारीगर जलाहे और सूती कपड़े बाज़ार को चरखे और करघे पर चलते थे, बेकार हो गए। तो अपने काम छोड़कर चले गए मशीनों पर काम करने के लिए, तो जो अब चरखे पर काम कर रहे थे वो सब बेकार पड़ गया। औद्योगिक क्रांति के औद्योगिक क्रांति ने कई नए हाथों को धंधा दिया, कई पुराने कारीगर हाथों को बेनकाब कर, बेकाम कर दिया। नए मुनाफाखोर आए, पूंजी कुछ लोगों के हाथों में केंद्रित हो गई, अधिक लोग केवल दिहाड़ी करने वाले रह गए। और इस तरह अठारहवीं शताब्दी और औद्योगिक पूंजीवाद ने समाज के सामने कई नए मुद्दे प्रस्तुत किए। तो ये तो सही है।
कि अगर कोई एक पूंजीपति पैसा लगा रहा है तो उसमें हज़ारों मजदूर काम करेंगे तो पैसा तो एक ही के हाथ में रहेगा। तो ये तो सही बात ही कहा जा रहा है, लेकिन मजदूरों के हाथ में क्या रह जाएगा? मजदूर तो अपना जो भी करखे, चरखे पर काम कर रहे थे और उनका हस्तकला था, वो सब सब छोड़ छाड़ कर अब मिलों में आकर काम कर रहे हैं और पूंजीपतियों के और भी पूंजी बढ़ाते जा रहे हैं तो पूंजी एक ही एक ही लोग के हाथ में केंद्रित होते जाएँगे और उनके जो पुराने कारीगर थे, उनके जो हाथों में हुनर थी, वो सब कोई उस, कोई मतलब नहीं रहेगा, सब बेकाम के रह गए हैं। अब सब, सभी लोग मशीनों पे काम करना शुरू कर दिए हैं तो अपने अपने हुनर को भूलते जा रहे हैं। ऐसे ही कहा जा रहा है कि 1830 सामान्य लोगों को ऐसा लगा 1830 में सामान्य लोगों को ऐसा लगा कि अब भाप से चलने वाले भीम का कारखाने राक्षस गए हैं और जो गाँव में बसे सैकड़ों कारीगरों को बेकार कर देंगे। औद्योगिक क्रांति से पहले जो सामाजिक एकीकरण था, वह तहस नहस हो हो जाएगा। ऐसा लगा कि संपूर्ण समाज, विवाह सभी की चूल्हे हिल जाएँगी और बेचारा आदमी कहीं का नहीं रहेगा। इस तरह परिवार औद्योगिक क्रांति ने सामाजिक विघटन की चुनौती को तत्कालीन समाज के सामने प्रस्तुत किया। इस चुनौती का प्रत्युत्तर उस युग के विचारकों ने अपनी अपनी समझ के साथ दिया, समझ के साथ दिया। यह इसी कारण है कि कार्ल मार्क्स, मैक्स वेबर और दुर्खिम सभी ने औद्योगिक क्रांति, अलगाव, पूंजीवाद और मजदूरों के शोषण और उनकी बेबसी पर लिखा है। चुनौती तो एक है, औद्योगिक क्रांति और उसके परिणाम। इस चुनौती का उत्तर अलग अलग है। जो कुछ मार्क्स कहते हैं वह वेबर को स्वीकार नहीं है तथा मार्क्स और वेबर के सिद्धांत जो कुछ रखते हैं वह दुर्खिम को स्वीकार नहीं है। इस विभिन्नता के होते हुए भी औद्योगिक औद्योगिकरण की चुनौती का उत्तर सभी ने अपने तर्क के साथ प्रस्तुत किया। यह तर्क इतना सशक्त है कि इसने इन लेखकों को विचारकों के दर्जे पर रख दिया है। यानी अपने सभी तीनों लोगों ने, तीनों लोगों का मतलब यह है कि मैक्स वेबर, कार्ल मार्क्स और दुर्खिम, तीनों लोगों ने अपना अपना विचार रखा है, लेकिन तीनों के विचार इतने तर्कवादी हैं कि किसी को भी अनदेखा नहीं किया जा सकता है। तो तीनों विचारकों के बातों को बहुत सही रूप में देखा जा रहा है और उनके विचारों को तटस्थ रहा जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सामंतवादी संरचना और अर्थव्यवस्था। तो इसमें क्या है, सामंतवादी संरचना का संबंध कुलीन, तंत्री, सैनिक तथा धर्म प्रधान राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक व्यवस्था से है। सामंतवादी व्यवस्था का मध्ययुगीन यूरोप में प्रभुत्व रहा है। सत्रहवीं शताब्दी में सामंतवाद का उद्भव हुआ। अठारहवीं तथा उन्नीसवीं शताब्दी में यह अवधारणा कानून वेत्ताओं के मध्य प्रचलित रही। सामंतवादी व्यवस्था पर कार्ल मार्क्स और मैक्स वेबर ने बहुत कुछ लिखा। फ्रांसीसी इतिहासकार मार्क ब्लाच ने अपनी पुस्तक फ्यूडल सोसाइटी में सामंतवादी संरचना की विशद व्याख्या की।
ब्लाच का मानना है कि प्रत्येक समाज की अपनी एक पृथक विशेषता होती है। उन विशेषता उन विशेषताओं के आधार पर ही समाज की व्याख्या की जाती है। सामंतवादी व्यवस्था में भूमि का विभाजन छोटी अथवा बड़ी जागीर के रूप में किया जाता है, जो बड़े जागीरदारों अथवा सामंतों द्वारा छोटे छोटे जागीरदारों को इस शर्त पर दी जाती है कि वे सामंतों के प्रति निष्ठा रखेंगे। सामंतों को वे सैनिक सहायता भी उपलब्ध करवाएँगे। सामंतों को, सामंत मतलब जो कि वहाँ पे सामंत रखे गए हैं, उनको सैनिक सहायता उपलब्ध करवाएँगे। भूमि पर कृषि कार्य कृषि दासों द्वारा किया जाता है। संपूर्ण उत्पादन के मालिक जमींदार होते हैं, मतलब पूरे जमीन के मालिक जमींदार होते हैं, जिन्हें सामंतों द्वारा भूमि पट्टे पर मिल, मिली होती है। मतलब सामंत उन्हें पट्टे पर दिए रहते हैं जमींदार। जमींदार जमीन के पट्टे के बदले में सामंतों को पैदावार का एक भाग मालगुजारी के रूप में देता है। बड़े बड़े सामंत सीधे राजाओं से जुड़े होते हैं। सामंत जो राजाओं से जुड़े हैं, उनके एक प्रकार से उनके सलाहकार सलाहकार भी नहीं, उनके सामंत मतलब कि एक एरिया के देखरेख करने वाले हो गए हैं, तो उनसे सीधे राजाओं से जुड़े ही हो रहेंगे। भूस्वामित्व तथा जागीरदारी सामंती व्यवस्था की सार्वभौमिक विशेषता रही है। फिर भी अलग अलग देशों में सामंतवादी व्यवस्था के अलग अलग स्वरूप पाए जाते हैं। सामंतशाही का स्वरूप कुछ भी हो, यह पारस्परिक संबंधों की एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें नीचे से लेकर ऊपर तक सभी व्यक्ति, कृषक, जमींदार, जागीरदार, सामंत और राजा एक दूसरे से निश्चित अधिकार एवं दायित्वों से बंधे होते हैं। सामाजिक विचारकों ने इस व्यवस्था पर काफी लिखा है और 19वीं शताब्दी के बाद इस अवधारणा पर काफी मतभेद उभर कर सामने आए। मैक्स वेबर ने इसे एक राजनीतिक व्यवस्था के रूप में परिभाषित किया और कहा कि यह सरकार का एक रूप है जिसका गठन युद्ध एवं शासन सेवा के प्रति समर्पित शासक वर्ग द्वारा होता है। इस शासक वर्ग को इसके बदले भूमि किराया भूमि किराया तथा असैनिक जनसंख्या की श्रम सेवाएँ प्राप्त होती हैं। कार्ल मार्क्स ने सामंतवाद को एक आर्थिक व्यवस्था माना है। इसमें उत्पादन प्रक्रिया के दौरान भूमिहीनों व कृषि दासों के शोषण की व्याख्या की गई है। जागीरदार और किसी कृषकों के मध्य शोषण के संबंध थे, इसलिए कार्ल मार्क्स इसे वर्ग संघर्ष का कारण मानते हैं। इसी सामंतवादी व्यवस्था में अनेक चिंतकों और विचारकों का उद्भव हुआ और उन्होंने शासन व्यवस्था का विश्लेषण कृषि भूमि के संदर्भ में किया। अब आ गया फ्रांसीसी और औद्योगिक क्रांति। यूरोपीय समाज मुख्य रूप से राजतंत्र आधारित शासन व्यवस्था पर निर्भर था। आर्थिक व्यवस्था में कृषि भूमि को केंद्रीय स्थान प्राप्त था। सामान्यतः सामंत और जमींदार कृषि भूमि के मालिक हुआ करते थे और भूमिहीन कृषक उनकी जमीनों पर कृषि कार्य करते थे। उस समय धर्म समाज का आधारभूत सिद्धांत था। धर्म गुरु ही सामाजिक जीवन के साथ लौकिक जीवन में भी यह तय करते थे कि क्या नैतिक है, क्या उचित और क्या लेकिन अनुचित।
कहने मतलब कि धर्मगुरु ही धार्मिक जीवन के साथ लौकिक जीवन में भी यह तय करते थे कि क्या नैतिक है, क्या उचित है और क्या अनैतिक लेकिन क्या अनुचित है। इस काल में राजा को दैवी अधिकार प्राप्त थे और इसी के बल पर वह शासन करता था। दैवी मतलब राजा को ही भगवान माना जाता था। यूरोप उस समय फ्रांसीसी और औद्योगिक क्रांति के दौर से गुजर रहा था। इससे पूर्व चौदहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के बीच वाणिज्यिक एवं वैज्ञानिक क्रांतियाँ हुई, जिसे हम ज्ञानोदय या पुनर्जागरण काल कहते हैं। सन सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति हुई, जिसने स्वतंत्रता व समानता के लिए मानव संघर्ष के इतिहास को नया मोड़ दिया। इस क्रांति ने सामंतवाद के युग को समाप्त करके नई व्यवस्था का सूत्रपात किया। इसी सम, इसी समय राजनीतिक क्षेत्र में मध्य वर्ग का प्रभुत्व बढ़ा। इस कारण समाज में व्यापक परिवर्तन होने लगे। इस क्रांति ने न केवल फ्रांसीसी समाज को प्रभावित किया, अपितु संपूर्ण यूरोपीय समाज में व्यापक परिवर्तन की रूपरेखा प्रस्तुत की। फ्रांसीसी क्रांति के कारण। फ्रांस में क्रांति के कारणों की व्याख्या करें तो मुख्य रूप से तीन प्रमुख कारण दिखाई देते हैं, जिन्हें हम संक्षेप में यहाँ प्रस्तुत कर रहे हैं। तो पहला कारण है राजनीतिक कारण। राजनीतिक कारण के अंतर्गत क्या है कि फ्रांस में लगभग 200 वर्षों से निरंकुश शासन चल रहा था। यह शासन बोर्डो राजा चला रहे थे। सन 1614 के पश्चात वहां की संसद, जिसे एस्टेट जनरल कहते हैं, इसमें मुख्य रूप से पादरी, दूसरा सामंत वर्ग और तीसरा सामान्य वर्ग सम्मिलित था। इनकी कभी कोई सभा नहीं बुलाई गई। इसी कारण सामान्य जनता का शोषण होता था और किसी को भी अपने विचार अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता नहीं थी। कहने का अभिप्राय है कि राजनीतिक व्यवस्था पूर्ण रूपेण अव्यवस्थित थी। विभिन्न विभागों के क्षेत्राधिकारों का निर्धारण स्पष्ट नहीं था। इसी कारण भ्रष्टाचार, अक्षमता, फिजूल खर्ची जैसी समस्याओं ने विकराल रूप धारण कर लिया। समान न्याय व्यवस्था का अभाव था। समान सामंतों को जब कर एकत्रित करने का अधिकार दिया गया तो उन्होंने सामान्य जनता पर जुल्म ढाए और अत्यधिक शोषण किया। सन सत्रह सौ छप्पन से सत्रह तक फ्रांस कई प्रकार के मुद्दों में उलझा रहा और अत्यधिक धन खर्च कर दिया। इससे देश में आर्थिक दिवालियापन की स्थिति पैदा हो गई। पादरी वर्ग द्वारा विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत किया जाने लगा, यानी वहां पर पादरी सबसे ऊपर थे, राजा से भी ऊपर पादरी रहा करते थे और वो विलासितापूर्ण जीवन जीते थे। मंदिरों में रहते हुए भी सरकार के कार्यों में हस्तक्षेप किया करते थे। निम्न पादरी वर्ग जो जनसाधारण से ही चुने जाते थे और इन्हें अधिक काम करने के साथ साथ गरीबी की मार भी सहन करनी पड़ती थी।
यानी वहाँ के पादरी वर्ग जो जनसाधारण से चुने जाते थे उनके लिए। इसी प्रकार सामंत वर्ग भी शोषण की प्रक्रिया के साथ जुड़ गए, क्योंकि ये वर्ग कर न चुकाने के विशेषाधिकार से जुड़े थे। तीसरा समूह वर्ग सामान्य वर्ग था। इसमें किसान, मजदूर, कारीगर, व्यापारी तथा अन्य अनेक श्रमों से जुड़े लोग आते थे। अधिक परिश्रम और भारी कर इनकी नियति बन चुके थे। राजा भी इनका भारी शोषण करता था। इस प्रकार फ्रांस में आर्थिक दिवालियापन के कारण राजा राजा तथा मध्यम वर्ग को एक दूसरे के विरुद्ध खड़ा कर दिया। फलतः क्रांति भड़क उठी। इसमें मध्यम वर्ग ने अपने नेतृत्व में सबको अपने साथ मिला लिया। दूसरा कारण आर्थिक कारण है। फ्रांस की राज्य क्रांति का वास्तविक कारण आर्थिक ही था। इसमें मुख्य रूप से मध्यम वर्ग का उदय, वाणिज्यवाद का विरोध, विशेषाधिकारों का अस्तित्व, असमान कर प्रणाली, सामंतवादी खंडहरों की पहचान इत्यादि थे। फ्रांस में जब मध्यम वर्ग की आर्थिक स्थिति अच्छी हो गई तो समाज में उसे प्रतिष्ठा भी प्राप्त होने लगी। इस कारण यह वर्ग भविष्य में अपनी भूमिका के प्रति सचेत था। इसी संपन्न मध्यम वर्ग को बुर्जुआ वर्ग कहा जाता था। इस वर्ग ने व्यापार, उत्पादन तथा वित्त के संसाधनों पर अपना कब्जा कर लिया था, लेकिन इन्हें कोई राजनीतिक विशेषाधिकार प्राप्त नहीं थे। न्यायालयों में इनका कोई प्रभाव नहीं था तथा नीति निर्धारण मताधिकारों से भी वंचित था। इस कारण इन्होंने सामंतों का विरोध किया और क्रांति के साथ जुड़ गए। बुर्जुआ वर्ग वाणिज्यवादी नीतियों के विरोध में था। सरकार ने व्यापार तथा वाणिज्य को संरक्षण दिया और आर्थिक आत्मनिर्भरता नियमित किए गए। व्यापारी इन्हें स्वतंत्र व्यापार में बाधक मानने लगे। एडम स्मिथ ने अहस्तक्षेप नीति का समर्थन किया। फ्रांस में यह तभी संभव था जब उस स्थापित राजनीतिक व्यवस्था में बदलाव लाया जाए। अतः स्वतंत्र व्यापार की इच्छा एवं वाणिज्यिक नीतियों का विरोध भी फ्रांसीसी क्रांति का मुख्य कारण रहा। आर्थिक कारणों में एक महत्वपूर्ण कारण विशेषाधिकारों का अस्तित्व भी था। उच्च पादरी वर्ग व सामंती लोगों को कर भुगतान भुगतान में छूट थी, लेकिन वे अपनी इच्छा से साधारण जनता पर कर लगा सकते थे। इन विशेषाधिकारों के कारण क्रांति का उद्भव हुआ। न असमान कर, न असमान कर प्रणाली जो विशेषाधिकारों से संबंधित थी, पूर्ण रूप से अन्यायपूर्ण थी। चर्च की संपत्ति पर कोई कर नहीं था। प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष कर दोनों ही मौजूद थे, मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स दोनों ही मौजूद थे, लेकिन चर्च पर कोई भी कोई भी टैक्स नहीं देना था।
आयातित सामान पर कर था तथा उसके आंतरिक क्षेत्रों में वितरण पर भी कर था। इस प्रकार कर का पूरा भार किसान, मजदूर तथा मध्यम वर्ग पर था। सामंतवादी व्यवस्था के अंतर्गत पिछड़े क्षेत्रों में अर्धर्थ दासता यानी सेरफेडम की व्यवस्था पनप चुकी थी। किसानों व मजदूरों से बलात् श्रम करवाया जाता था। इसके अलावा सामंत जब चाहे जहां चाहे शिकार कर सकते थे। वे खड़ी फसलों को नष्ट करने से भी परहेज नहीं कर, करते थे। इस कारण लोगों में असंतोष पैदा हुआ। तीसरा है बौद्धिक कारण। बौद्धिक क्षमता के विकसित होने पर समाज की स्थापित सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था पर चिंतन होने लगा। इसी चिंतन ने नई व्यवस्था की रूपरेखा प्रस्तुत की। इसके अंतर्गत अठारहवीं शताब्दी का प्रबोधन युग महत्वपूर्ण था और वैज्ञानिक सोच व तार्किकता को बढ़ावा दिया। अनेक विद्वान जैसे जॉन लॉक, मॉन्टेस्क्यू, रूसो इत्यादि ने अपने महत्वपूर्ण विचार प्रस्तुत किए। इन विचारों में स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व सम्मिलित थे। उपयुक्त कारणों से फ्रांस की क्रांति हुई और संपूर्ण विश्व में स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे का नारा दिया। इस तरह फ्रांसीसी क्रांति की व्यापकता सार्वभौमिक प्रभाव दिए प्रभाव लिए हुए थी। यह क्रांति परिवर्तन की परिचायक थी। अब बात करते हैं औद्योगिक क्रांति की। औद्योगिक क्रांति सन 1760 के आसपास ब्रिटेन में प्रारंभ हुई। इस क्रांति के कारण न केवल ब्रिटेन में बल्कि यूरोप तथा अन्य महाद्वीपों के सामाजिक और आर्थिक जीवन में परिवर्तन हुए। आधुनिक उद्योगवाद तथा औद्योगिकरण के कारण उत्पन्न हुए परिवर्तनों को औद्योगिक क्रांति कहा जाता है। नवीन तकनीकी आविष्कारों ने पूर्णतः उत्पादन प्रक्रिया को बदल दिया तथा बड़े उद्योग उभर कर सामने आए। परिणाम यह हुआ कि लघु उद्योग कमजोर होने लगे और बृहत उद्योग स्थापित होने लगे। बड़े बड़े कल कारखाने स्थापित हुए, जिससे ब्रिटेन में आर्थिक, तकनीकी, सामाजिक व्यवस्था में अनेक नवीन परिवर्तन हुए। इन परिवर्तनों से उत्पादन की सामंतवादी प्रणाली के स्थान पर पूंजीवादी प्रणाली विकसित हुए। पूंजीपतियों व उद्योगपतियों का एक नया वर्ग उभर कर सामने आया, जिसने औद्योगिक प्रणाली को नियंत्रित किया। समाज की अर्थव्यवस्था में बदलाव के कारण नए सामाजिक परिवर्तन हुए तथा बैंक, बीमा तथा वित्त निगम जैसे नए उद्योग भी अस्तित्व में आए। इसके फलस्वरूप औद्योगिक श्रमिकों, प्रबंधकों तथा पूंजीपतियों का नया वर्ग उभरा। जहां जहां उद्योग स्थापित हुए वहां वहां उत्पादन बढ़ा और जनसंख्या का केंद्रीकरण भी होने लगा। इससे नगरीकरण की प्रक्रिया को बल मिला और नगरों का विकास होने लगा। औद्योगिक नगरों में आर्थिक सामाजिक विषमता बहुत अधिक थी। हमेशा एक ही तरह का कार्य करने से मजदूरों को काम में काम से संतुष्टि नहीं मिलती थी। मार्क्स के अनुसार जब ऐसी स्थिति पैदा होती है तो श्रमिक अपने ही श्रम से उत्पादित वस्तु से कट जाता है। इस तरह औद्योगिक समाज का जीवन ग्रामीण समाज से एकदम भिन्न हो गया।
औद्योगिक क्रांति के कारण कारखानों में कार्य करने वाले श्रमिकों का एक नया वर्ग पनपा, लेकिन सामाजिक दृष्टि से वे उपेक्षित थे, किंतु नई औद्योगिक व्यवस्था में उनकी भूमिका अनिवार्य थी। औद्योगिक क्रांति के दौरान भूमि पर परंपरागत अधिकार का महत्व समाप्त हो गया और पूंजी व धन का महत्व बढ़ गया। नई औद्योगिक प्रणाली में पूंजी निवेश अधिक प्रभावी हो गया। सामंतों की परिस्थिति में गिरावट आने लगी तथा सत्ता नए पूंजीपतियों के हाथ में पहुँच गई। उद्योगों की स्थापना के साथ ही नए नए नगर बसने लगे। इससे वहां की सामाजिक व आर्थिक संरचना की प्रकृति विशिष्ट हो गई। इन नगरों में दुख और अमानवीयता का माहौल था। गाँव से लोग शहरों की तरफ आकर्षित हुए। महिला व बच्चे भी कारखानों में काम करने लगे। इससे पारिवारिक संबंधों में परिवर्तन हुआ। काम पर मनुष्य के बजाय मशीन का प्रभुत्व हो गया। श्रमिकों द्वारा जो भी उत्पादन किया जाता उस पर उसका अपना अधिकार नहीं रहा और फैक्ट्री मालिकों का भी फैक्ट्री मालिकों का अधिकार हो गया। मतलब जहां पर श्रमिक कार्य करते थे सबका अधिकार खत्म होकर सबके सारे अधिकार मिले फैक्ट्री के मालिकों का अधिकार हो गया और इस कारण उनमें उत्पादन के प्रति अलगाव पैदा हो गया। फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप यूरोप में कई प्रकार के नए सामाजिक आर्थिक परिवर्तन सामने आए। यही कारण है कि यहाँ एक प्रकार से नई वर्ग व्यवस्था का विकास हुआ। पुराने वर्ग समाप्त होने लगे, धर्म को चुनौती दी जाने लगी और धर्म के प्रति लोगों की आस्था कम हो गई। परिवार में परिवर्तन आए और पारिवारिक निष्ठाओं के स्थान पर वैचारिक आस्थाओं ने स्थान ले लिया। मतलब कि अब धीरे धीरे लोग धर्म को छोड़कर अपने अपने परिवार में परिवर्तन लाने लगे और अपने पारिवारिक निष्ठाओं के स्थान पर वैचारिक आस्थाओं पर स्थान लेने लगे। मतलब अपना विचार, अपने विचारों पर ज्यादा दृढ़ता दिखाने लगे। महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन हुए। राजतंत्र के स्थान पर लोकतंत्र आ गया। इस प्रकार इन क्रांतियों ने नवीन परिस्थितियों पर विचार करने हेतु बुद्धिजीवियों को प्रेरित किया। प्रबोधन युग। अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के यूरोप में एक और नया बदलाव देखने को मिला जिसे प्रबोध कहते हैं। प्रबोध ने संपूर्ण यूरोप को अपनी परिधि में समेट लिया। इस युग का विचारक अपने पिछले युग से भिन्न था। प्रबोध युग के विचार का यह मुख्य विश्वास था कि इस संपूर्ण संसार को समझा जा सकता है और इसका पूरा प्रयोग मनुष्य की आवश्यकताओं के लिए किया जा सकता है। इस युग की बहुत बड़ी विशेषता तर्क हो गई। विचारकों ने तर्क को ईश्वर के बराबर समझ लिया। इस आधार पर समाज विज्ञान में ऐसे नियमों की खोज की जाने लगी जो जो प्राकृतिक विज्ञानों के नियमों की तरह हो।
इस युग के विचारकों के लिए सत्य एक जीवन का अंतिम मुहावरा बन गया। इस सत्य की खोज में वे सभी सामाजिक संस्थाएँ जो अंधविश्वासों, मिथकों व भावनाओं पर आधारित थी, लड़खड़ाने लग गई। दूसरे शब्दों में यह माना जाने लगा कि चर्च, राजा, प्रजाति आदि रूढ़िगत संस्थाएँ तर्क के आगे टिक नहीं सकती और इसलिए इनकी खूब आलोचना होने लगी होने होनी चाहिए, इनकी छीछा लेदर होने चाहिए और सत्य तथा तर्क को सबसे ऊँचा स्थान मिलना चाहिए। अठारहवीं तथा उन्नीसवीं शताब्दी को विचारकों का पूरा विश्वास विज्ञान, तर्क तथा प्राकृतिक नियमों में था। ऑगस्ट काम्ट सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी ने विज्ञानों का वर्गीकरण किया, जिसमें उन्होंने विज्ञानों में गणित और ज्योतिष को सबसे नीचे रखा क्योंकि वे अमूर्त है। उन्होंने जीव विज्ञान तथा समाजशास्त्र को विज्ञान की इस सोपान अवस्था में सबसे ऊपर रखा। इसका कारण यह है कि बाद के ये दो विज्ञान आदमी और समाज के रूबरू होते हैं। इन सब विचारों को इस युग में प्रत्यक्षवादी व्यवस्था में रखा गया। प्रत्यक्षवाद ने उन्नीसवीं शताब्दी के परंपरागत विचारों और मूल्यों को एक चुनौती दी। यह चुनौती इसलिए थी कि प्रत्यक्षवाद ने धर्म तथा तत्व मीमांसा की दोषपूर्ण अवधारणाओं को अस्वीकार कर दिया। यह उस दर्शन शास्त्र को रद्द करता है जो तत्व मीमांसा की परिधि में बंधा रहता है। विज्ञान के विकास तथा प्रबोध ने इस युग के विचारकों को तर्कसंगत बना दिया। वे आलोचक बन गए। उन्होंने संपूर्ण विचारधारा को आलोचना की दृष्टि से देखना शुरू किया। इसका परिणाम यह हुआ कि प्रबोध युग के विचारक यह प्रयास करते रहे कि वे समाज विज्ञानों और इस अर्थ में समाजशास्त्र को एक विज्ञान का दर्जा दे सकें, समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञान की हैसियत में आ जाए। अपने इस प्रयास में इन विचारकों ने परिवार, प्रजाति, धर्म सभी पर आक्रमण किया। उन्होंने समाजशास्त्र में सबसे पहली बार सिद्धांत निर्माण का कार्य प्रारंभ किया। अठारहवीं एवं उन्नीसवीं शताब्दी के विचारकों ने धर्म पर बहुत कुछ लिखा है। यह लिखावट तर्क तथा सत्य की खोज में की गई है। मार्क्स कहते हैं, धर्म कुछ नहीं है, पूंजीवाद का ढकोसला है, एक नकाब है, सब मिलाकर अफीम का एक ऐसा नशा है जो उन्हें शोषण के प्रति आवाज नहीं उठाने देता, बेसुध कर देता है। ये सब ये सब विचार एक मार्क्स मार्क्स कहते हैं, कार्ल मार्क्स, कि धर्म कुछ नहीं है, ये सब अफीम का नशा है। इसमें पूंजीवाद मजदूर के शरीर पर घाव कर देता है, उसे निचोड़े हुए नींबू की तरह नीरस कर देता है, फिर भी धर्म उसे सुलाए रखता है। धर्म पर जो इस युग की चुनौती है उसके बारे में मैक्स वेबर ने भी लिखा है। देखिए मैक्स वेबर ने क्या लिखा है।
उनकी प्रतिक्रिया दूसरी है। वे कहते हैं कि यह प्रोटेस्टेंट धर्म यानी उसके काल्विनवादी संप्रदाय के आचार्यों की देन है कि यूरोप में पूंजीवाद आया, जहां मार्क्स कहते हैं कि सामाजिक परिवर्तन उत्पादन शक्तियों यानी प्रोडक्शन फोर्स और उत्पादन संबंधों यानी प्रोडक्शन रिलेशंस के बदलाव के कारण होता है। तो वही मोटे रूप में वेबर कहते हैं कि यह बदलाव धर्म यानी विचारों, आइडियाज द्वारा होता है। धर्म के संबंध में विचारों का एक ग्रुप कहता है कि समाज में परिवर्तन आ जाता है, तो दूसरा ग्रुप इसे अफीम से ज्यादा नहीं मानता। चुनौती एक है, प्रत्युत्तर अनेक। इधर मार्क्स और वेबर की तरह दुर्खिम ने भी धर्म पर अपनी प्रतिक्रिया जोड़ी जड़ी है। उन्होंने दुनिया भर की वस्तुओं को केवल दो भागों में बांट दिया, पवित्र और अपवित्र। जिन वस्तुओं के प्रति हमारे मन में आदर है, प्रतिष्ठा है, वे सब वस्तुएं पवित्र हैं और जो पवित्र नहीं है वे केवल अपवित्र हैं। दुर्खिम सामाजिक संदृढ़ता के लिए धर्म को एक आवश्यक सामाजिक तथ्य की तरह स्थापित करते हैं। हमारा आग्रह यह है कि जब कभी इतिहास का कोई युग किसी चुनौती को रखता है तो इस युग के विचारक अपनी अपनी दृष्टि से चुनौती पर अपनी प्रतिक्रिया देते हैं। अठारहवीं एवं उन्नीसवीं शताब्दी के यूरोप में प्रबोध युग ने समाजशास्त्र और सामाजिक विज्ञानों को प्रत्यक्षवाद तथा विज्ञानवाद के परिणाम स्वरूप सिद्धांत निर्माण के क्षेत्र में एक नई दिशा प्रदान की। अब यह सोचा जाने लगा कि जब ज्ञान के क्षेत्र में प्राकृतिक विज्ञान हो सकते हैं तो सामाजिक प्रघटनाओं के अध्ययन के लिए समाज विज्ञान क्यों नहीं हो सकते? क्या समाजशास्त्र एक विज्ञान हो सकता है? इस प्रश्न का उत्तर इस युग के विचारकों ने देने का प्रयत्न किया है। सत्रहवीं शताब्दी का ज्ञान निगमनात्मक यानी डिडक्टिव था। अब प्रबोध युग ने इसे नई दिशा दी। डेकार्टे ने समझ पर अधिक जोर दिया, वे निगमनात्मक थे। अब प्रबोधकालीन विचारक विश्लेषणात्मक बन गए। उनका झुकाव न्यूटन की तरफ था। न्यूटन सेब के गिरने का अवलोकन करता है और इसका अनुभव करता है। प्रबोधनकालीन विचारक भी इसलिए अब अब प्रघटनाओं को देखकर उनका अनुभविक अध्ययन करता है। अध्ययन सामग्री इन विचारकों के लिए तथ्यों का जंगल नहीं है, आंकड़े बेमतलब नहीं है। यदि विश्लेषण किया जाए तो इन तथ्यों या अध्ययन सामग्री में भी हमें निश्चित स्वरूप मिलेंगे, प्रतिमान मिलेंगे तथा इनके बीच में नियमितताएं और संबंध मिलेंगे। यह प्रबोध युग के कारण ही था कि इस युग के विचारकों ने समाजशास्त्र की परिभाषा एक विज्ञान के रूप में की। दुर्खिम ने तो बड़े मोटे अर्थों में कहा कि समाजशास्त्र केवल सामाजिक तथ्यों का विज्ञान है, यानी सोशल फैक्ट।
पेरेटो ने सामाजिक प्रघटनाओं के अवलोकन तथा तर्क पर जोर दिया। इसकी परिभाषा में उन्होंने कहा कि समाजशास्त्र तार्किक प्रयोगात्मक है। जब किसी ज्ञान शाखा को विज्ञान का दर्जा देते हैं तो उसकी अध्ययन विधि भी निश्चित रूप से तार्किक था, वैज्ञानिक होनी चाहिए। दुर्खिम ने दुर्खिम ने समाजशास्त्र की अध्ययन विधि को निश्चित रूप से देने के लिए अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में the rules of sociological methods नामक एक पुस्तक भी लिखी है। इस पुस्तक में वे सामाजिक तथ्य को समाजशास्त्री विधि का बहुत बड़ा आधार मानते हैं। जब दुर्खिम sociology एंड फिलोसफी 1924 पुस्तक में समाजशास्त्र और दर्शन की व्याख्या करते हैं, तब उन पर प्रबोध युग का पूरा प्रभाव देखने को मिलता है। वे कहते हैं कि यदि दर्शन शास्त्र अनुभाविक नहीं बनता, अनुभविक नहीं बनता, अवलोकन नहीं करता, तो वह केवल तार्किक मात्र रह जाता है और केवल तर्क विज्ञान नहीं है। विज्ञान के लिए अनुभविक होना आवश्यक है। वास्तव में प्रबोध युग की एक समस्या विधि की रही है। इसके प्रत्युत्तर में मार्क्स ऐतिहासिक भौतिकवाद या द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को विधि या सिद्धांत का आधार मानते हैं। मैक्स वेबर भी विधि की चुनौती से अवगत थे। दुर्खिम के सामाजिक तथ्य तर, तथ्य की तरह उन्होंने आदर्श प्रारूप यानी आइडिया टाइप, आइडियल टाइप को एक विधि के रूप में प्रस्तावित किया। उन्नीसवीं शताब्दी की प्रबोध जनित समस्या विज्ञान और प्रत्यक्षवाद की थी और इस युग के सभी विचारकों ने अपने अपने ढंग से इस चुनौती का मुकाबला किया है। उन्नीसवीं शताब्दी के विचारकों की एक और चुनौती उपनिवेशवाद की रही है। उपनिवेशवाद के साथ साम्राज्यवाद भी जुड़, जुड़ा हुआ है। इस युग में जिन देशों ने औद्योगिकरण के क्षेत्र में अपनी उत्पादन शक्ति को बढ़ा लिया, उन देशों ने नए बाजारों की खोज में समाज, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद को अपना हथियार बनाया। फ्रांस ने बराबर यह कोशिश की कि अफ्रीका और एशिया के पिछड़े देशों पर अपना अधिकार जमाया जाए, जिससे उसे नया बाजार मिले। हम जानते हैं कि डुप्ले ने दक्षिण भारत में प्रवेश किया और उसने बाजार की प्रतियोगिता में क्लाइव से संघर्ष किया। इधर शताब्दी के औद्योगिकरण का केंद्र इंग्लैंड बन गया। इंग्लैंड में उद्योग का जिस प्रकार विकास हुआ वह सारे यूरोप में बेमिसाल था। वाटरलू की लड़ाई के बाद दक्षिण के दक्षिण जर्मनी के दार्शनिकों ने जिन जिनमें हीगल प्रमुख थे, ने कहा कि औद्योगिक क्षेत्र में इंग्लैंड का कोई सानी नहीं था। इस देश के विकास का आधार वाणिज्य और उद्योग था। ऐसा लगता है कि इंग्लैंड ने दुनिया भर में सभ्यता को फैलाने का मिशन अपने कंधों पर ले लिया था। वह तो एक प्रकार से सभ्यता का दूत या मसीहा बन गया था।
उसने अपने वाणिज्य की भावना का विस्तार सात समुद्र पार रहने वाले असभ्य लोगों को सभ्य करने का बीड़ा उठा लिया। वह तो चाहता था कि लोग अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं को बढ़ाएँ, हिंसा के जीवन को छोड़े तथा धन संपत्ति के प्रति आदरणीय भावनाओं को भावना को अपनाएँ। दक्षिण अफ्रीका और भारत में जब अंग्रेज़ आए तो उनका बुनियादी उद्देश्य उपनिवेशवादी न होकर अपने वाणिज्य को फैलाना था। वे तो व्यापार करना चाहते थे। इन देशों के सामने वे विशुद्ध रूप से व्यापारी थे। इंग्लैंड की इस वाणिज्य तथा औद्योगिक प्रवृत्ति के प्रति टीका करते हुए हीगल ने लिखा, अंग्रेज़ों का भौतिक अस्तित्व वाणिज्य और उद्योग पर आधारित है और उन्होंने इस तथ्य पर अपने आप को दुनिया भर की सभ्यता का मसीहा समझ रखा है। यह इसलिए कि उनके वाणिज्य का उत्साह उन्हें सात समुद्र पार करने और बियावान जगहों में जाने के लिए प्रेरित करना है। वे जंगली लोगों के साथ तालमेल बैठाते हैं, उनमें आवश्यकता पैदा करते हैं, उन्हें झकझोरते हैं और ऐसी दशाएँ पैदा करते हैं कि वे वाणिज्य के शिकंजे में फंस जाते हैं और अंत में चलकर अपने बेकानूनी और बहसी जीवन को छोड़कर संपत्ति तथा नागरिक जीवन की ओर आकृष्ट होते हैं। इस शताब्दी में इस तरह फ्रांस और इंग्लैंड के अतिरिक्त कई छोटे बड़े देशों ने दूसरे देशों में जाकर औद्योगिक सभ्यता को बेचा। अठारह ईस्वी में अटलांटिक समुद्र को जहाज़ से पार किया गया। आने वाले दशक में बेल्जियम, फ्रांस और जर्मनी में रेल व्यवस्था का सूत्रपात हुआ। उसके 40 वर्ष बाद अमेरिकी आविष्कारक मोर्स के प्रयास से सारे यूरोप में तार व्यवस्था को लागू किया। पाँचवें दशक में जाकर बेतार व्यवस्था दुनिया भर में फैल गई। सातवें दशक में अंतर्देशीय डाक व्यवस्था स्थापित हो गई। इन आविष्कारों के दो बड़े परिणाम सामने आए। पहला तो यह हुआ कि वाणिज्य और आविष्कार सारी दुनिया में फैल गए और दूसरा यह कि गाँव और शहर की जनसंख्या में अंतर बढ़ गया। यह परिवर्तन विशेषकर जर्मनी में देखने को मिला। यह राज्य अठारह ईस्वी में संस्थापित हुआ था। इसमें मनचाही ज़मीन पर किसान खेती करते थे। ये खेतिहर एक शक्तिशाली कौम थे, लेकिन ज्यों ही तार, टेलीफोन, बिजली, रेल और लोहे जैसी धातुओं का आविष्कार हुआ, जर्मनी शक्तिशाली बन गया। फ्रांस के साथ युद्ध में यह विजयी हुआ और अठारह ईस्वी तथा 1910 ईस्वी में जाकर केवल 60 वर्षों में इसकी शहरी जनसंख्या चार गुना बढ़ गई। ये सब उतार चढ़ाव किसी भी दृष्टि से देखे तो क्रांतिकारी थे। इसने संपूर्ण यूरोप के सामने पूंजीवाद की समस्या को रखा। पूंजीवाद से जुड़ी हुई साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद की समस्याएँ थी। कार्ल मार्क्स ने इस चुनौती का प्रत्युत्तर किया।
प्रत्युत्तर दिया। उन्होंने बताया कि दुनिया के उत्पादन विधियां मोड ऑफ प्रोडक्शन औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप यानी उत्पादन शक्तियों प्रोडक्शन फोर्सेस के परिणाम स्वरूप दो भागों में बट गई हैं। जहां यूरोप की उत्पादन शक्तियां तकनीकी और औद्योगिकी थी, वहां एशिया की उत्पादन विधि Asiatic mode of production AMP सामंतवादी और कृषि जनक थी। मार्क्स ने एशिया की उत्पादन विधि एएमपी पर टिप्पणी करते हुए कहा कि एशिया का समाज वर्ग समाज यानी क्लास सोसाइटी नहीं था। जैसा यूरोप में था। यहाँ तो जिस पर शासन किया जाता था अर्थात प्रजा और शासन करने वाले वर्ग के बीच में संघर्ष था। मार्क्स ने अपने जीवन काल में कोई तीन हजार पृष्ठ लिखे हैं। इन सभी पृष्ठों का तर्क साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद और उत्पादन विधि अर्थात पूंजीवाद से जुड़ा हुआ है। दुर्खिम के सामने भी उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद महत्व महत्व समस्याएं थी। वे इन समस्याओं के रूबरू अपनी पुस्तक सोशलिज्म 1928 तथा मोरल एजुकेशन में होते हैं। मैक्स वेबर इसी साम्राज्यवादी संदर्भ में प्रभुत्व का आदर्श प्रारूप आइडियल टाइप देते हैं। मार्क्सवादी समाजशास्त्र और गैर मार्क्सवादी समाजशास्त्र में कुछ बुनियादी अंतर है। समाजशास्त्र के जो थोड़े बहुत जाने माने विचारक हैं वे इन दो समाजशास्त्रों में बट जाते हैं, या तो वे मार्क्सवादी समाजशास्त्री विचारक हैं या गैर मार्क्सवादी। इन दोनों समाजशास्त्रों में पहला बुनियादी अंतर यह है कि जहां मार्क्सवादी विचारक आधुनिक समाज को अनिवार्य रूप से वर्ग समाज मानते हैं, वही गैर मार्क्सवादी विचारक इस समाज को प्रकारात्मक समाज मानते हैं। विभिन्न व्यवसाय और उद्योग धंधे प्रकारात्मक समाज में एक दूसरे के कार्यों से जुड़े हुए हैं। भाग भाग से भाग अन्य भागों से जुड़ा हुआ है। यह समाज एकात्मकता पर आधारित है, एकमतता पर आधारित है। इस समाज की व्यवस्था एक निश्चित पद्धति पर बनी हुई है और इसकी समस्याएं भी पद्धति समस्याएं प्रॉब्लम ऑफ ऑर्डर यानी पद्धति से जन जनित समस्याएं हैं। इनका निराकरण भी पद्धति जन्य होता है। मार्क्स समाज में वर्ग देखते हैं। इसमें एक वर्ग दूसरे वर्ग का दुश्मन है, एक वर्ग दूसरे वर्ग का विरोधी है। ऐसे समाज में संबंधों का ताना बाना और कुछ न कुछ होकर केवल संघर्ष ही होता है। इस समाज में सुधार की कोई गुंजाइश नहीं है। इसका हल तो केवल और केवल क्रांति ही है। दूसरी ओर गैर मार्क्सवादी विचारक जो कुछ सोचते हैं वह बिल्कुल मार्क्सवाद के विपरीत हैं। ये विचारक ऐसा नहीं मानते कि इतिहास के भी कुछ नियम होते हैं।
उनका कहना है कि यदि इतिहास के नियम हो भी तो वे निश्चित नहीं हैं। उनका आरोप है कि मार्क्सवादी विचारक जिन नियमों को इतिहास का नियम मानते हैं, उनकी कोई वैचारिक वैज्ञानिक वैधता नहीं है। साफ बात यह है कि गैर मार्क्सवादी समाजशास्त्री बुनियादी रूप से विश्लेषणात्मक तथा अनुभविक हैं। वे तो व्यक्तियों के जीवन की पड़ताल केवल इन दो कारकों पर ही करते हैं। गैर मार्क्सवादी विचारक वर्तमान समाज व्यवस्था के प्रति हमदर्दी का रवैया अपनाते हैं। वे इस समाज की वैधता को मानते हुए समाज के अंगों की आलोचना तो करते हैं, लेकिन संपूर्ण समाज को अपनी स्वीकृति देते हैं। मार्क्सवादी और गैर मार्क्सवादी विचारकों को दो अलग अलग खेमों में रखना उचित होगा, अनुचित होगा। समाज की एक तस्वीर को स्वीकार करके हम इसी समाज की दूसरी तस्वीर को ठुकरा नहीं सकते। समाज जटिल है, जहां इसमें ऐसे पहल पहलू हैं जो सर्वमान्य और एकमत हैं, वही ऐसे पहलू भी हैं जो हमेशा विरोधी या संघर्ष में हैं। एकमत को संघर्ष से जुदा नहीं किया जा सकता, साथ ही संघर्ष को देखते हुए एकमत को भुलाया नहीं जा सकता। एकमत और संघर्ष दोनों ही एक ही सिक्के के पहलू हैं। आजकल दुनिया भर के समाजशास्त्र में एक नया उपागम उभर कर सामने आया है। अब यह समझने के प्रयास किया जा रहा है कि मार्क्सवादी विचारक और गैर मार्क्सवादी विचारक दो परस्पर विरोधी ध्रुवों की तरह नहीं समझे जा सकते। वास्तविकता यह है कि प्रत्येक समाज अपनी चुनौतियों को रखता है और हर युग में इतिहास साक्षी है। एक मत और संघर्ष की समस्याएं समाज ने रखी है। कोई भी समाज रातों रात नहीं बनता, इसके विकास की एक निश्चित उद्विकास प्रक्रिया होती है। यह प्रक्रिया उस देश के इतिहास में निहित होती है। विचारक तो अपनी पृष्ठभूमि और संदर्भ के अनुसार समाज की चुनौती को अपनी प्रतिक्रिया के लिए उठा लेता है। इसी में वह मार्क्सवादी विचारक बन जाता है। किसी भी विचारक पर चिंतन करते हुए हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि उसकी कृतियां उसके युग की चुनौतियों का प्रत्युत्तर होती है। प्रत्येक विचारक का अपना एक संदर्भ होता है। यह संदर्भ उसके देश के इतिहास, सामाजिक संरचना और चुनौतियों से भरा होता है। कोई भी विचारक तब विचार विचारक का दर्जा पाता है जब वो अपने युग की उन इन चुनौतियों और संदर्भों के प्रति सजगता बताता है। और अंत में कुछ विचारकों की युगीन प्रासंगिकता थोड़ी होती है, कुछ ही ज्यादा और इक्के दुक्के के सर्वयुगीन या सनातन सुकरात, प्लेटो, मार्क्स वेबर कुछ ऐसे विचारक हैं जिनकी प्रासंगिकता कई युगों को लांघ गई है। तो इसी के साथ हमारा यह चैप्टर वन समाप्त होता है, ऐसी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। तो इसमें हम लोगों ने क्या क्या देखा है कि ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के परिप्रेक्ष्य देखा, सामंतवादी संरचना और अर्थव्यवस्था देखा, फ्रांसीसी और औद्योगिक क्रांति देखा, औद्योगिक क्रांति इसमें और प्रबोधन युग देखा। तो इन चार पांच टॉपिक को पढ़ने के बाद अब लोग हम चैप्टर टू पढ़ेंगे, जो कि नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो रहेगा। अब चैप्टर टू का नाम है अगस्त काम्ट, जो कि सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सत्तावन तक रहेगा। तो उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे।
धन्यवाद आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर आने के लिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपके पास किसी विषय पर प्रश्न या सुझाव हैं तो कृपया नीचे कमेंट करें। हमें आपके विचारों से बहुत खुशी होगी। अपने मित्रों और परिवार के साथ इस वीडियो को साझा करें ताकि वे भी इसे देख सकें। आप हमारे वीडियो की सूचनाएं प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को भी दबाएं। आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। हमें आपके सहयोग सहयोग पर गर्व है।